Hello friends, welcome back to my channel Job Hunt with Swati. आज मैं आप लोगों के लिए फिर से नई जॉब अपॉर्चुनिटी लेकर के आई हूँ। ये अपॉर्चुनिटी आई हुई है New York based company Fresh Prints की तरफ से। freshprints हायरिंग कर रही है जूनियर ऑपरेशंस एसोसिएट की पोस्ट के लिए, शिपिंग डिपार्टमेंट के लिए, इंडिया के लिए हायरिंग हो रही है। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। तो चलिए इसमें देख लेते हैं कि क्या वर्क प्रोफाइल रहने वाला है, कंपनी के बारे में थोड़ी सी डिटेल्स चेकआउट कर लेते हैं, आपकी रोल एंड रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहने वाली है, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस वगैरह क्या मांगा हुआ है और क्या क्या आपको बेनिफिट्स या सैलरी यहाँ पे मिलने वाली है, ठीक है। ये सारी डिटेल्स हम लोग चेकआउट कर लेते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए कंपनी के बारे में शॉर्ट में देख लेते हैं। Okay, Fresh Print Fresh Fresh Prints is a New York based custom apparel startup. We find incredible students and drive them the working capital, uh, training and support to build the business at their schools. We are looking for an organized individual with attention to detail who will be instrumental in ensuring that we find both cost-effective and relevant shipping solutions that enable us to deliver orders to our clients within timelines. ठीक है, तो आपको इतना समझ में आ गया होगा कि ये कुछ रियलिस्टिक कंपनी है और आपका जो वर्क है वो शिपिंग से रिलेटेड रहने वाला है, ठीक है। आप चलिए आगे देख लेते हैं। In working through logistic related tickets, you will be extensively coordinating with cross-functional teams and also with outside vendors like U P S, FedEx and U S P S to name a few. ठीक है, तो जो भी vendors होते हैं, आउटसाइड vendors यानी कि जो भी <coughs> courier बॉय वगैरह होते हैं, ठीक है, तो बहुत सी कंपनीज logistic कंपनी होती है, जैसे कि फेडेक्स है, ठीक है। फेडेक्स वगैरह क्या है, अमेरिका की कंपनी, ठीक है। जैसे कि अब इंडिया की बात की जाए तो जैसे डिलीवरी है, डी टी डी सी है, उसी तरह से ये जो है फेडेक्स है, यू एस पी एस है, ये सब अमेरिका वगैरह की कंपनी है, यू पी एस है। तो ज़्यादा आपने शायद नाम नहीं सुना होगा फेडेक्स का, तो सुना भी होगा शायद। तो इनके कहने का मतलब जो भी आउटसाइड vendors हैं, ठीक है, उनके साथ और जो आपके और भी जो ऑफिशियल्स हैं, ठीक है, उनके साथ मिलकर के आपको मतलब आपका एज कोऑर्डिनेटर वर्क रहने रहना है, ठीक है। जब कोऑर्डिनेटर का वर्क क्या रहता है कि जो भी हमारे अंडर में जो भी लोग काम करते हैं, ठीक है, और जो हमारे जो हेड होते हैं, हेड से जो भी होता है कि जो भी डिटेल्स होती है वो हम कन्वे करते हैं अपने जूनियर्स तक, ठीक है, जो भी हमारे एसोसिएट्स होते हैं, ठीक है। तो आपका मेन कोऑर्डिनेटर का वर्क यहाँ पे रहने वाला है। तो काफ़ी अच्छी प्रोफाइल है, कंपनी आपकी न्यूयॉर्क बेस्ड रहने वाली है, ठीक है। logistic कंपनी का काम आपका रहने वाला है। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या रहने वाली है वो देखते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग चेकआउट कर लेते हैं कि इसमें क्या क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस वगैरह मांगा हुआ है। तो इसेंशियल रिक्वायरमेंट है one to two years of experience in logistics और शिपिंग ऑपरेशंस। तो आपके पास एक दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए लॉजिस्टिक कंपनी या शिपिंग ऑपरेशंस का, ठीक है। Good knowledge of M S Excel particularly in cleaning up data, ठीक है। तो एम एस एक्सेल की खास तौर से आपको जानकारी होनी चाहिए क्लीनिंग अप डेटा, ठीक है। तो डेटा को क्लियर करना, अब ये इसमें ये खास क्या बात है इसमें क्लीनिंग अप डेटा वो पता चलेगा आपको। फिलहाल तो एम एस ऑफिस सिंपल सा होता है, पता ही होगा आपको। अब जाते हैं strong analytical and organizational skills, fluent in English, excellent communication skill, great email writing skill. तो देखिए कोई भी ऐसी कोई बहुत टफ बहुत ही डिफरेंट स्किल या क्वालिफिकेशन नहीं मांगी है जिसके लिए कुछ आपको स्पेशल क्वालिफिकेशन की ज़रूरत हो या कुछ स्पेशल आपको एक्सपीरियंस की ज़रूरत हो। स्पेशल एक्सपीरियंस की जो बात कह रखी है उन्होंने, लॉजिस्टिक कंपनी या शिपिंग कंपनी में काम करने का आपको एक्सपीरियंस मांगा हुआ है, चाहे वो आपने वेंडर का काम किया हो या आपने आपने बैक ऑफिस बैक ऑफिस वाला वर्क किया है, कुछ भी वर्क किया है, ठीक है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। आप जाते देखिए क्वालिफिकेशन यहाँ पे नहीं दे रखी है, क्वालिफिकेशन आपकी कुछ भी है, आप इंटर पास हो, टेंथ पास हो, अगर आपको थोड़ा बहुत भी लॉजिस्टिक कंपनी का एक्सपीरियंस है, जैसे कि आपने courier का ही वर्क भले ही किया हो, तो आप वेंडर का ही वर्क किया हो, आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। Personal attribute, strong attention to detail, goal driven, proactive, in love with challenges, calm under pressure, open to change. तो बहुत सी सिंपल सी स्किल्स जो मांगी ही जाती है। तो लॉजिस्टिक कंपनी का काम आपका रहने वाला है और आपसे एक्सपेक्टेशन रखी जाती है कि लॉजिस्टिक कंपनी का आपको एक्सपीरियंस हो, क्वालिफिकेशन आपकी कुछ भी हो, आपका जो वर्क रहने वाला है कोऑर्डिनेटर का वर्क रहने वाला है, ठीक है। आपके अंडर में जो vendors वगैरह रहेंगे उनके साथ आपको डील करना है, आपको इंश्योर करना है कि वो टाइमली और अच्छे से जो है प्रोडक्ट को डिलीवर करें, ठीक है। और जहाँ पे भी डिलीवर होना है टाइमली हो और सही से हो, यही सारे सारा काम आपको देखना है, because आपका जो वर्क है वो कोऑर्डिनेटर का वर्क रहने वाला है, ठीक है। चलिए अब मैं आपको बता देती हूँ आ, ये आपको क्या यहाँ पे बेनिफिट्स आपको क्या मिलने वाले हैं और आपका क्या एग्जैक्टली क्या रोल रहने वाला है वो भी मैं आपको इलेबोरेट करके बताई थी। तो फर्स्ट ऑफ ऑल चलिए देख लेते हैं कॉम्पेंसेशन या बेनिफिट्स आपको कितने मिलने वाले हैं। तो competitive monthly salary of dollar six thirty, six thirty rupees monthly, six thirty dollar, ठीक है। एक डॉलर की कीमत यहाँ पे एटी थ्री रुपीज़ है, ठीक है। अब एटी थ्री से आप सिक्स थर्टी को आप मल्टीप्लाई कर लो, उतनी आपकी मंथली सैलरी रहने वाली है, ठीक है। तो ये करीब हो जाएगी I think fifty thousand पड़ेगी। अभी मैंने इसको मल्टीप्लाई नहीं किया, जो मैंने ऐसा थोड़ा सा रैंडमली देख के इसको मल्टीप्लाई करके देखा है, फिफ्टी थाउजेंड ऑलमोस्ट रहने वाली है, ठीक है। तो फिफ्टी थाउजेंड अगर आपकी logistic कंपनी में कोऑर्डिनेटर की जॉब पे अगर आपको फिफ्टी थाउजेंड सैलरी मिलने वाली है तो बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। न्यूयॉर्क की कंपनी है तो ये भी आपके साथ अच्छा रहेगा कि आपको एक एक्सपीरियंस मिलेगा कि हाँ आपने किसी बाहर की कंपनी में काम किया है, ठीक है। तो ये भी आपके साथ आपके रिज्यूमे में ऐड हो जाएगा कि कभी आप यू एस की कंपनी या यू के की कंपनी में अप्लाई करते हो तो आपके पास एक्सपीरियंस रहेगा कि हाँ आपने New York based logistic company में काम किया है। तो एक्सपीरियंस पर्पज़ से भी बहुत ही बेहतरीन है। यहाँ पे आपकी कम्युनिकेशन सुधरेगी, आप बहुत चीज़ें आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगी, ठीक है। इंटरनेशनल वर्क पूरा आप देख पाओगे कैसे होता है, क्या होता है, ठीक है। उसमें कोऑर्डिनेट कर पाओगे, कोऑर्डिनेटर का आपका वर्क रहने वाला है, तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए अब मैं दूसरे बताती हूँ। देखिए सैलरी तो मैंने आपको बता दी, और बता दूँ इसमें क्या क्या पर्क्स पर्क्स एंड बेनिफिट्स मिलने वाले हैं। हेल्थ इंश्योरेंस है, पर्सनल एक्सीडेंट इंश्योरेंस है, मेंटल हेल्थ बेनिफिट्स है, लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ है, working in a great culture. तो देखिए बहुत सारी फैसिलिटीज़ है। हेल्थ इंश्योरेंस और एक्सीडेंटल इंश्योरेंस जो मिल रहा है, तो अगर आप जैसे logistic कंपनी में काम कर रहे हो, बाइक वगैरह, खैर आपका वेंडर का काम नहीं रहना, आपका कोऑर्डिनेटर का वर्क रहने वाला है, फिर भी एक्सीडेंटल एंड हेल्थ इंश्योरेंस बहुत ही अच्छी, मतलब आपको ना एक सिक्योरिटी, एक मतलब आपको पीस ऑफ माइंड ये सारी चीज़ें देती है, ठीक है। क्योंकि जो मेल होते हैं ख़ास तौर से वो मेन ज़रिया होते हैं आप फैमिली के अर्निंग के, ठीक है। फीमेल भी करती हैं लेकिन जितनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ मेल पर रहती है उतनी फीमेल्स पे नहीं रहती, ये सही बात है, ठीक है। जितनी मेल पर रहती है तो कहीं ना कहीं उनको ये अगर इस टाइप के इंश्योरेंस मिलते हैं कंपनी की तरफ से तो तरफ से तो उनके ऊपर बहुत ज़्यादा बर्डन जो है, कहते हैं ना, पीस ऑफ माइंड उनको थोड़ा मिल जाएगा कि हाँ कुछ भी अगर एक्सीडेंट वगैरह होता है तो आपको कम, और कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है, ठीक है, फ्रैक्चर ही हो गया सपोज, तो कंपनी से आपको मिल जाएगा। और आजकल ये भी फैशन है कि मेंटल हेल्थ बेनिफिट्स भी मिलते हैं, क्योंकि मेंटल हेल्थ आप बहुत ही कॉमन हो गई है। पहले ज़माने में लोग इसको बुरा कहते थे, लेकिन अब काम का प्रेशर कहिए या पर्सनल लाइफ का प्रेशर कहिए, सोशल प्रेशर कहिए या आप स्टेटस का प्रेशर कहिए, <coughs> और बहुत ही ज़्यादा इंसान मेंटली बहुत जल्दी वो डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसका मतलब यही ही नहीं है कि वो इंसान पागल ही हो गया। पहले ज़माने में ये सारी चीज़ें मानी जाती थी, लेकिन जैसे आपकी फिज़िकल फिटनेस ज़रूरी होती है, वैसे ही आपकी मेंटल फिटनेस ज़रूरी है। अगर आप काम से बहुत ज़्यादा टायर्ड भी हो गए हो, है ना, पर्सनल लाइफ से टायर्ड हो गए हो, कुछ भी है, तो भी आपको यहाँ पे कुछ मेंटल हेल्थ बेनिफिट्स मिल सकते हैं, छुट्टियाँ मिल सकती हैं या जो भी है आप बात कर सकते हो। अभी तो मैं ज़्यादा इस पे बात नहीं कर सकती।
लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ है, तो इसका मतलब ये है कि जैसे आप आ, को यहाँ पे चांसेस मिल सकते हैं कि आप बेटर पोजीशन में इसमें आपको मतलब वो आपको सजेस्ट कर सकते हैं। और इसके लिए लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ यानी कि आपको जैसे कंपनी क्या होती है खुद अपने ही खर्च से जो उनको लगता है कि कैंडिडेट से आगे बढ़ेगा तो उसको अपने ही खर्च से कुछ कोर्सेज भी करा देती है। तो लर्निंग अपॉर्चुनिटीज़ भी है यहाँ पर कि अगर आप यहाँ पे अच्छा काम करते हो, लगे रहते हो, तो आगे ग्रोथ के भी चांसेस रहेंगे, ठीक है। Okay, working in great culture, तो अमेरिका वगैरह की कंपनी का कल्चर अच्छा ही होता है ज़्यादातर, ठीक है। अब आ जाते हैं वर्किंग आवर्स आपका जो रहने वाला है nine A M to six P M, U S timing Monday to Friday. तो देखिए यहाँ पे इन्होंने जो टाइमिंग दे रखी है वो फ़िलहाल यहाँ पे इन्होंने यू एस की टाइमिंग दे रखी है, तो यहाँ की टाइमिंग के हिसाब से तो ये अपोजिट हो जाएगा। फ़िलहाल इसको थोड़ा सा क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये तो एक इन्होंने एप्लीकेशन है, ठीक है, ये तो इन्होंने पूरा वर्ल्ड वाइड यही एप्लीकेशन हो सकता है इन्होंने लिंक्डइन पे ऐसे डाल दिया हो, क्योंकि इंडिया के टाइमिंग के हिसाब से तो ये अपोजिट ही हो जाएगा। सो, ये कंफर्म करना पड़ेगा टाइमिंग, because यहाँ पे इन्होंने टाइमिंग यू एस टाइमिंग दे रखी है and nine A M to six P M, ठीक है। तो इंडिया के हिसाब से टाइमिंग आपको कंफर्म कर लेनी होगी। तो चलिए बाकी चीज़ें देख लेते हैं। आपकी जो सीनियरिटी लेवल है एसोसिएट की है, एम्प्लॉयमेंट फुल टाइम रहने वाला है, जॉब फंक्शन आपका सप्लाई चेन एंड अदर, ठीक है, सप्लाई चेन का आपका वर्क रहने वाला है। इंडस्ट्री आपकी रिटेल, अपैरल एंड फैशन, तो काफ़ी बढ़िया इंडस्ट्री है, रिटेल, अपैरल एंड फैशन की इंडस्ट्री है। और ये सारी इंडस्ट्री आप देख पा रहे हो कि वो बूस्ट है, ठीक है, बूस्ट में है आजकल और बहुत ज़्यादा ग्रो कर रही है। तो हर तरीके से बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है। चलिए अब मैं आपकी जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है इन्होंने डिटेल में दे रखी है वो मैं आपको बता देती हूँ। Creating shipping labels for all our orders to be shipped to our customers, ठीक है। तो क्रिएटिंग शिपिंग लेबल्स, तो लेबल आपको तैयार करने होंगे, आपको ट्रेनिंग में बता दिया जाएगा कैसे लेबल तैयार करना, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है, आपको एक बार बता दिया जाएगा, आप कर लोगे। Generating labels and custom customs forms required for international shipment. International shipment यानी इंटरनेशनल logistic कंपनी है ये, बहुत ही बेहतरीन अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। Comparing <coughs> comparing quotes from private couriers and U P S critical to uh, recommend cost effective options when shipping rush orders, ठीक है। और coordinating with suppliers to return unused blanks from our order. तो ये सारी डिटेल्स जो पूरा प्रोसेस है वो इन्होंने दे रखा है कि आपको क्या क्या काम करना होगा। लेकिन जब आप ज्वाइन कर लेते हो ना तब आपको जब डिटेल में बताया जाएगा, ट्रेनिंग हुई आपकी, सारा कॉन्सेप्ट तब जाके क्लियर होगा। अभी इन्होंने सिर्फ एक एक लाइन में दे रखा है। Checking on timelines with campus managers whenever required.
Interacting with our printers and fulfillment center to ensure on time shipping, calling U P S, U S P S, FedEx to solve shipping issues. तो ये सारी जो हैं वो courier कंपनी, जैसे इंडिया में डिलीवरी है, डी टी डी सी है, वैसे ये फेडेक्स है, यू एस पी एस है, यू पी एस है, सब इंटरनेशनल courier कंपनीज है, ठीक है। तो इन इनको आपको कॉल करना है, जो भी शिपिंग से रिलेटेड इश्यूज है उसको सॉर्ट करना है। जैसे कि कोई कोई प्रोडक्ट डिलीवर नहीं हुआ, डिले हो रहा है, ठीक है, आपको चीज़ें बताई जाएगी। अभी यहाँ पे जिन्होंने इन्होंने जितना देखा उतना मैं आपको बता रही हूँ। Ensuring order deadlines are not missed, ठीक है। तो डेडलाइन are not missed मतलब कि जितने दिन का है टाइम उस उतने में आपको डिलीवर करना करवाना आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनेगी, because आप यहाँ पे कोऑर्डिनेट कोऑर्डिनेटर रहोगे, ठीक है। Responding to queries from printers about shipping, ठीक है। तो जो प्रिंटर्स हैं, ठीक है, उनकी जो भी क्यूरीज है शिपिंग को लेकर के, देखिए प्रिंटर्स है उनको आपको बताना होगा कि डिटेल्स देनी होगी, कहाँ शिपिंग होनी है, क्या एड्रेस है, ठीक है। तो वही सारी चीज़ें आपको, मतलब आप कोऑर्डिनेटर हो तो आप सब कुछ आपको देखना होगा, ठीक है, शिपिंग से रिलेटेड जो भी काम रहने वाला है। You will be communicating a lot over email, video call, phone and text. तो जितनी चीज़ें होती हैं ना, जब आपका काम मल्टी फंक्शनल होता है तो उतनी ही आपकी स्किल इम्प्रूव होती है। जब आप कोई एक ही काम करते हो, सपोज आप सिर्फ कॉलिंग का ही काम कर रहे हो, सिर्फ डेटा एंट्री का ही काम कर रहे हो, तो आपकी स्किल्स इम्प्रूव नहीं होती है और आप किसी पर्टिकुलर प्रोफाइल में बंध के रह जाते हो। जब आप वेरियस वर्क करते हो, जब आप मल्टी टैलेंटेड मतलब आप मल्टी टास्किंग का, का काम करते हो, तो आप किसी भी प्रोफाइल में आप अप्लाई कर सकते हो, किसी भी पोस्ट में अप्लाई कर सकते हो। ये बहुत ही अच्छा होता है बैक ऑफिस जॉब करने में। तो यहाँ पे क्या है कि आपके मल्टीटास्किंग वर्क रहने वाला है। You will be communicating a lot over email, video call, phone and text, ठीक है। तो आपको chatting, calling, mailing, video call, M S Excel, coordinator सब कुछ करना है। यहाँ पे आपको एज मैनेजर भी वर्क करना है, एज क्लर्क भी वर्क करना है, एज कस्टमर सपोर्ट भी वर्क करना है। तो आप समझ पा रहे हो कि सब कुछ आपको यहाँ पे सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है। ये क्या है, in addition to your day to day activities you will also have the opportunity to find and suggest less expensive shipping solutions. तो मतलब आप खुद भी सजेशन दे सकते हो, ठीक है, कि कैसे कम खर्चे में काम कंपनी काम कर सकती है। Run analysis of shipping data to give us insight on how to improve our processes.
Explore the unknown. We are always looking to find new ways to improve and we also want you to take ownership over projects you think can add value. तो आप इसलिए सजेस्ट कर सकते हो because ये जो कंपनी है ये न्यूयॉर्क की है, ये जो हायरिंग कर रहे हैं वो इंडिया के लिए कर रहे हैं, तो इंडिया के लोगों को ज़्यादा बेहतर तरीके से मालूम है कि वो किस तरह से काम बेहतर तरीके से हो सकता है या कम पैसे में हो सकता है। That is why इन्होंने कह रखा है कि आपके भी सजेशंस यहाँ पे welcome है, आप कुछ सजेस्ट भी कर सकते हो कि हम कैसे कम खर्चे में या किस तरीके से काम करें कि ज़्यादा बेहतर तरीके से कंपनी काम कर सके। तो आप कुछ सजेस्ट भी करते हो, वो अच्छा वर्क करता है तो कंपनी पे भी काफ़ी अच्छा इफेक्ट पड़ेगा आपका और वो आपकी ग्रोथ के भी यहाँ पे चांसेस बनेंगे। ठीक है, तो हर तरीके से बहुत ही बेहतरीन है और इसका Apply Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। अगर आपको मेरा चैनल पसंद आए तो उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा because मैं ऐसी लेटेस्ट जॉब अपडेट्स प्रोवाइड करती रहती हूँ। Thanks for watching my channel. Bye.